Hello everyone, welcome to Odisha traders a chart master group. तो फ्राइडे के लिए nifty bank nifty का एनालिसिस करेंगे। इससे पहले देख लेते हैं डाउ जोन्स का कंडीशन क्या है। तो डाउ जोन्स अगर आप देखेंगे यहाँ पे ये थोड़ा गैप डाउन यहाँ पे ओपन हुआ है। तो ये जो लेवल है 33,790 और 33,800 का जो लेवल है ये कल का मूव डिसाइड करेगा। अगर मार्केट इसके ऊपर चले जाता है तो डेफिनेटली डाउ जोन्स में एक अच्छा खासा अपसाइड मूव आपको देखने को मिल सकता है, जिसके चलते कल इंडियन मार्केट में गैप अप ओपन हो सकता है। ठीक है, तो लेकिन ये इतना आसान नहीं है ये ट्रेंड लाइन को, ये जो रेजिस्टेंस लाइन को ब्रेक करना, क्योंकि इसका नीचे डायरेक्टली मार्केट आज ओपन हुआ है। तो अगर मार्केट में गैप अप ओपन होना है तो डेफिनेटली ये इसके ऊपर आ जाना चाहिए। ठीक है, तो let's see कि डाउ जोन्स कैसे परफॉर्म करता है आज के दिन। ठीक है, तो चलिए का आज देख लेते हैं कि bank nifty nifty का कंडीशन क्या है। हम डे चार्ट में इसको एनालिसिस करेंगे। ठीक है, तो पहले bank nifty का देख लेते हैं। तो bank nifty का अभी पाँच मिनट का चार्ट है, मैं इसको वन डे का चार्ट में कन्वर्ट कर लेता हूँ ताकि आपके लिए ये समझना थोड़ा आसान हो जाएगा। तो देखिए bank nifty आज क्या किया है, जैसे कि हमारा कंडीशन जो था इसके हिसाब से मार्केट लगभग मूव किया है। तो ये जो सपोर्ट अभी 42,000 का जो लेवल है ये क्या अच्छा खासा सपोर्ट जैसा काम किया है मार्केट। ये लेवल तक भी मार्केट नहीं आया, ये गुड सिंबल है। मार्केट अभी क्या कर रहा है, ये जो रेंज में मार्केट कंसोलिडेट कर रहा है। तो इसमें क्या हो सकता है, देखिए कल का मूव क्या हो सकता है। कल अगर मार्केट फ्लैट ओपन हो जाता है तो हमें डेफिनेटली एक अपसाइड का मूव देखने को मिलेगा toward the level of 42,600। ठीक है, लेकिन ये लेवल को अगर मार्केट ब्रेक कर पाएगा तब भी जाके ऊपर जाएगा, अदरवाइज अगर ये लेवल से अगर मार्केट नीचे चले आता है तो डेफिनेटली फिर से अगर ये लेवल पे आएगा 42,000 level, then market can break this level. ठीक है, और यहाँ पे हमें कम से कम 700 टू 800 डाउनफॉल देखने को मिलेगा अप टू this level. मैं जो लेवल अभी ड्रा कर देता हूँ अप टू 41,200 का लेवल, यहाँ तक भी मार्केट आ सकता है। लेकिन अगर ये 42,600 को ब्रेक करेगा तब भी जाके हमें और भी 400-500 पॉइंट का अपसाइड देखने को मिलेगा। तो कल हम bank nifty को कैसे ट्रेड करेंगे इसके बारे में थोड़ा डिस्कशन कर लेते हैं। तो अभी अगर हम पाँच मिनट का चार्ट लगा देंगे इसमें, तो देखिए आज bank nifty में अच्छा खासा कुछ मूव देखने को नहीं मिला। मैं nifty पे ही आप लोग को कॉल दिया था यहाँ पे टेलीग्राम ग्रुप में, जिसमें कि बढ़िया सा मूव आपको देखने को मिला है। तो bank nifty में इतना अच्छा कॉल मुझे नहीं लग रहा था आज के लिए, ठीक है। तो कल के लिए Bank nifty क्या ट्रेड कर सकते हैं, देखिए Bank nifty अगर गैप डाउन थोड़ा सा ओपन हो जाता है, ये 42,000 लेवल के आसपास अगर मार्केट को मिल जाता है, ठीक है, 42,000 के आसपास अगर मार्केट मिलता है आपको, यहाँ पे अगर बुलिश कैंडल होता है तो डेफिनेटली आप यहाँ पे ऑफसाइड के लिए जा सकते हैं, क्योंकि 42,000 एक अच्छा खासा सपोर्ट जैसा काम करेगा। गैप डाउन के लिए बहुत ही ईजी ट्रेड हम लोग के लिए हो सकता है, ठीक है। एंड गैप अप केसेस में हमें प्रॉब्लम हो सकता है। गैप अप कहाँ तक हो सकता है, देखिए ये जो मिडिल में अगर मार्केट ओपन हो जाएगा ये लेवल पे, ठीक है, 42,360, 370 के आसपास अगर आपको मार्केट मिल जाता है तो बढ़िया सा ट्रेड मिल सकता है आपको। यहाँ पे मार्केट थोड़ा कंसोलिडेट करना चाहिए, इसके बाद जब ब्रेकआउट करेगा तो हमें यहाँ पे 42,600 का लेवल देखने को मिल सकता है। तो मेरे हिसाब से कल मार्केट में थोड़ा हल्का फुल्का गैप अप हो सकता है ये लेवल पे, और यहाँ पे मार्केट कंसोलिडेट करने के बाद अगर ऑफसाइड में जाता है तो हम ऑफसाइड के लिए ट्रेड लेंगे। हमारा टारगेट कम से कम 200 पॉइंट का रहेगा। लेकिन यहाँ से अगर मार्केट नीचे चला जाता है, क्योंकि देखिए बार बार मार्केट इसी लेवल पे ट्रेड कर रहा है एंड इसको मार्केट रेजिस्टेंस ले रहा है इस लेवल पे, तो चांसेस हो सकता है कि कल मार्केट ये लेवल को ब्रेक करेगा एंड हमें ऑफसाइड मूव देखने को मिल सकता है, ठीक है। ये हो गया Bank nifty का ट्रेड्स। और nifty के लिए देख लेते हैं, nifty के लिए कंडीशन क्या रहेगा। nifty के लिए बहुत ही आसान सा कंडीशन यहाँ पे दिख रहा है। तो nifty अगर देखेंगे मेरे हिसाब से Bank nifty के हिसाब से थोड़ा स्ट्रांग दिख रहा है मुझे। तो अगर वन डे का चार्ट देखेंगे nifty का तो क्या हुआ है यहाँ पे देखिए, तो nifty यहाँ पे ऑलरेडी ये जो लेवल को रिटेस्ट कर चुका है, मतलब सेवनटीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड और फाइव एट्टी का लेवल को रिटेस्ट किया है। मार्केट यहाँ पे ब्रेकआउट किया था, फिर रिटेस्ट यहाँ पे किया है ट्रेंड लाइन के आसपास है। तो अभी चांसेस है कि मार्केट सीधा यहाँ पे अपसाइड तक मूव करेगा। हमारा जो टारगेट रहेगा यहाँ पे 17,850 का टारगेट रह सकता है विद इन नेक्स्ट वीक, ठीक है। अगर मार्केट ये 17,500 लेवल को ब्रेक नहीं करता है और ये ट्रेंड लाइन के नीचे नहीं आएगा तो डेफिनेटली हमें ये टारगेट देखने को मिलेगा। तो चांसेस ज़्यादा है कि मार्केट अपसाइड के लिए मूव कर सकता है, ठीक है। तो कल के लिए हमारा लेवल क्या रहेगा, कल कैसे nifty में ट्रेड करेंगे देखते हैं। तो 5 मिनट का चार्ट में अगर देखेंगे हम, यहाँ पे nifty एक अच्छा खासा पैटर्न बनाया है। मैं ऑलरेडी आप लोग को बताया था यहाँ पे कि मार्केट में यहाँ पे पी साइड के लिए अगर आप जाओगे तो ट्रैप हो जाएंगे, तो वही हुआ मार्केट में। मार्केट थोड़ा सा यहाँ पे सेकआउट किया, इसके बाद अप साइड के लिए भाग गया, ठीक है। तो लेकिन इतना अच्छा मतलब मूव नहीं देखने को मिला, जो एक्सपायरी का मूव देखने को नहीं मिला। पहला हाफ में जो भी पी का कॉल में दिया था एंड सी का कॉल दिया था, तो हेज में जो दिया था वो पी का कॉल लगभग 3 से 4 गुना हो गया था, तो आपको डेफिनेटली प्रॉफिट यहाँ पे हुआ होगा। तो कल के लिए ट्रेड कैसे करना है देखिए, सिंपल सा यहाँ पे जो मार्केट ने जो व्यू बनाया है ये एक नेकलाइन जैसा काम करेगा यहाँ पे, ठीक है।
एक नेकलाइन जैसा काम कर रहा है। तो मेरा जो टारगेट कल के लिए है, देखिए मार्केट इस टाइप का मूव हो सकता है मार्केट में, तो कम से कम ये लेवल तक मार्केट आ सकता है, ठीक है। हम्म, तो डबल टॉप पैटर्न जैसा दिख रहा है यहाँ पे, सॉरी डबल बटन पैटर्न। तो यहाँ पे हम अगर एक लाइन ड्रा कर लेंगे ये लेवल पे, तो ये एक अच्छा खासा रेजिस्टेंस जैसा अभी काम कर रहा है। आज के लिए भी एक बढ़िया सा यहाँ पे डाउनफॉल देखने को मिला था। तो हमारे लिए अभी देखिए 17,680 टू 17,700 ये एक अच्छा खासा डिमांड सप्लाई जोन बन गया है यहाँ पे, ठीक है। ये लेवल के ऊपर अगर मार्केट जाता है तो डेफिनेटली हमें और भी एक सौ बीस, एक सौ तीस पॉइंट का मूवमेंट अपसाइड में देखने को मिलेगा। लेकिन मार्केट क्या करना चाहिए यहाँ पे देखिए 17,700 लेवल जो है इसका ऊपर मार्केट सस्टेन करना चाहिए, तब भी जाके हमें 17,830 का लेवल देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो इसका इंटरमीडिएट लेवल फिर से क्या रहेगा मैं बता देता हूँ। Market should sustain above 17,700, इसका ऊपर हमारा जो टारगेट रहेगा, पहला टारगेट हमें देखने को मिलेगा 17,757, then 17,840, ठीक है। ये दो लेवल देखने को मिल सकता है। तो अगर मार्केट काल 17,650 के ऊपर मिल जाता है तो हमें क्या है यहाँ पे देखने को मिलेगा, हमें सी साइड के लिए जाना है। यहाँ पे, यहाँ पे मार्केट पहले ये लेवल तक जाएगा, ठीक है। ये लेवल तक जाने के बाद मार्केट यहाँ पे अगर कंसोलिडेट करने के बाद ब्रेकआउट देता है अप साइड में, तो हम फिर से सी के लिए वेट करेंगे। अदरवाइज ये लेवल से अगर मार्केट रिजेक्ट होता है फिर नीचे चला जाता है तो हम इस साइड में पी के लिए भी बैठ सकते हैं, ठीक है। तो ये जो सप्लाई जोन जैसा अभी काम कर रहा है, ये वाला जोन का आपको ध्यान से देखना है, 17,680 टू 17,700। तो मार्केट थोड़ा सा यहाँ पे हल्का फुल्का गैप अप के साथ अगर ये लेवल पे हम लोग को मिल जाता है तो हम यहाँ पे दोनों के लिए सोच सकते हैं, पी के लिए भी सोचेंगे, सी के लिए भी सोचेंगे। लेकिन यहाँ पे कंडीशन क्या रहेगा, देखिए अगर मार्केट यहाँ पे जाने के बाद यहाँ पे थोड़ा कंसोलिडेट करेगा तो हम यहाँ पे सी का प्रॉफिट बुक कर लेंगे, ठीक है। तो अभी हम लोग क्या करना है, सिंपल सा वेट करना है। मार्केट अगर 17,700 को ब्रेक करेगा हम सी साइड के लिए जाएंगे, अगर मार्केट नीचे आता है तो फिर से हम यहाँ पे पी बाइंग कर सकते हैं इसी लेवल पे, ठीक है। ये सप्लाई जोन के आसपास हम पी बाइंग कर सकते हैं। तो मेरे हिसाब से मार्केट जिस टाइप का मतलब आज परफॉर्म किया है, मार्केट को अगर नीचे जाना था तो डेफिनेटली आज चला जाता, क्योंकि आज एक्सपायरी मूव था, डेफिनेटली आज यहाँ पे एक फॉल हो जाता है इस लेवल पे, ठीक है। लेकिन मार्केट ये लेवल को रेस्पेक्ट किया है, इसका मतलब क्या है कि मार्केट और एक नया हाई बनाने का चांसेस ज़्यादा है इन द कमिंग वीक, ठीक है। तो कल के लिए डेफिनेटली मैं थोड़ा बुलिश रहूँगा और बुलिश मूवमेंट में ही ट्रेड करूँगा, सी साइड में लेकर ट्रेड करूँगा। तो डेफिनेटली अगर मुझे कोई अच्छा सा कॉल मिल जाता है तो I will try to update in our group, ठीक है। तो thank you, thank you for watching our video.